खुवाजा हसन निजामी दिपस्तक बेग माध्य अथ्रूदी अगली कहाणी है शेहजादी इस कारदियां कंदां कच्चियां संग जिस्ता एक हिस्सा इस वार होई बरसाच डिक्के खराब हो गया है दर्वाजे ते टाटदा फटे होया परदा लटकरे है मैं आवाज मारी तब बुड़ी नोकराणी बाहर आई ते शेहजादी साबा ने मैंनों अंदर बुला लिया इस कारदा वेडा बहुत छोटा सी पड़ी मुश्कल नाल दो मंजे डेंदे होंगे च्छत भी इन्नी है के दो मंजे भी नी डेंदे ते च्छत दे उत्तर वाले पासे एक चोटी जी कोठडी भी है जद में अंदर दाखल होया ता सहिबा बोरी उपर बैठी सी च्छत दे एक पासे मनजा पिया सी ते सामने एक बिस्तरा विच्छे होया सी ये दे बैठी शहेख़ादी सहिबा पान कुटी च अपना पान कुट रही सी बिस्तरा वी बहुत पुराणा सी टाकियां वाले एक चिटी चादर भी विचछी होई सी तकिया चोटा ते मेला सी शेहख़ादी सहिबा इस्ट पान खागे तुक दी रहना सी उदे सजे पास ये पटारी पई सी ते पटारी दी कली खराब हो चुकी सी फिर भी उदे उस ते पान दे तब बे नहीं सन छात दियां कडियां बहुत पुराणियां सन बल टॉलियां ते चुयां ने तक ते खराब कर दे सन शेहजादी सहबा दे सिर्देवाल चिटे हो गए हन पलकां दे परवट्टे भी चिटे हो गए हन जवानी चोदा काद लंबा होएगा जिस करक्यों बहुत कुबी हो गई है उदे कपड़े साफ सुत्रे सान पर कपड़े दी थां थां तो सुलाई किती गई सी उदे आवास बहुत साफ ते मजबूत है गल करन दा टांग हली मी पर याते पर बावशाली है उर दूच गल बात कर दी है बहुत कंबीरता ते आतम विश्वास नल गल कर दी है उदे अच्चे राच्चे रुडिया नल पर या होया है सुरीर भी बहुत कमज़ोर है उदे सामने जाके मैं बेंती कीती था उने किया के जियोंदा रहे मिया जब तो अखां खराब हुई है हन दरगा शरीफ भी नहीं जा सकी ते नों कदी देख्याने पर मुद्द तो तेरा ना सुन रही है जद वड़ी पेंड नी ना लिया के ख्वाजा साब आय हन ते मिलना चौन दे हन ता मैं बहुत खुश होई के जिस ता ना सुन दी सी वो खुद मेरे कार आ गए उना प्रती साधे बज़ुर्गां दी बहुत शर्दा सी ते मैं हमेशा सत्तर मीदे उर स्वेच जन दी सी उन दिखाई भी नहीं देंदा हाथ पैर भी जवाब दे गए हन हाँ दसो किस तरह ओना हुया मैं क्या ओन दा कारण हुने दसंगा पर पहला है दसो के तो अनु इस मकांच कोई तकलीफ ता नहीं हुन दी ये था बहुत ही छोटा मकान है ते छत भी थां थां सुराख वली है लगदा है छत नलू मिटी डिख दी हुएगी उवली अरे मिया तुए दा फिकर की ता जद तकदीर ने किला ते मैली छुडा देती ता हुन जो कुछ भी मिल जाए उही गनीमत है डेड रुपए मी ना कराये दा मकान इस नलू चंगा हूर की वएगा छत तो मिटी डिख दी है कोई भी रात जई निलंग दी जा दो चार वार पलंग दी चादर साफ नहीं करनी पेंदी एक वक्त सी के लाल के ले दे अंदर अपने मैल च सोंधी सी छत विच किसे चिडी न यालना बना ले उसी उदे कुझ कख मेरे बिस्तरी ती डिख पही तर रात पर नींद ना आई उन वक्ति है की रात पर बिस्तरी तो मिटी डिख दी रहन दी है ति इस तकलीफ नो सैना पहन द केंदा है उन्हें उत्तर देता जी ऊंद तों 10्रुपे मिना मिल रहा है मैं और आंदी निया उल्पीimas गजा को होला बजा कτο गजारा हूना मुखल हो गए पान्सु पारी दावी खर्चे, आए गये दावी, मैं किया मैं चौंद आंके तुसी मैंनू अपनी हालातां तो जानू कराओ, थाके मैंना हालाता नू किताब चे लिखां, क्योंकि मैं तो अड़े खांदां दे बहुत सारे मर्दां, ते ओरतां दे हालात लिखे हां। मैं किया मैं तोड़ा नाम नहीं लिखांगा, सिर्फ हालात बारे लिखांगा, उन्हें उत्तर ते ता हालात बारे की लिखोगी, सिर्फ दोई गला हां, असी बाशासी हुन फकीर हो गया, और जानना चाहू ता, जवाब है कि हुन असी मर भी जावांगी, मैं किया ता अपनी हालात बरे कुछ चानना पाओ मैं नाम ते पता नहीं लिखांगा शेहजादी से बनुए ना गुसाया कि बहुत देर कुछ ना बुली फिर मेरे ले एक पान बनाया ठंडा खौका परके बुली मिया गदर समे मेरी उमर दस ग्यारा वरे दी सी असी केले दे अंदर रहन्दे सी बाश्चा सलामत साडे खांदाननाल कुछ नराज सन पर सानुहर में नेतन खां मिल जांदी सी मैं तिन प्रावांदी के पैंड सी पिताने आखरी उमर ची खोर विया कर लिया सी ओ समे मेरी अम्मावी जियोंदी सी इस बुड़ा पेच विया कारण मेरी अम्मा ते मत्रेई मावी चाले लड़ाई चकड़ा हुंदा रहन्दा ते तिन्नों पैंड प्रावी मत्रेई मावन लड़दे चकड़दे रहन्दे पर मेरे नाल मत्रेई मावन बहुत प्यार कर दी ते मैं सकी मा ते मतरी मा दो वाँदी लाड लेती सा साड़े काँच कई और ता ते कई मर्द सेवाली नौकर सान गदर तो 6 मिने पहला मेरी मतरी मा है ज़े दी बिमारी नाल मर गए मेरे दो परावी है जे नाल मर गए ते ज़द गदर होया आता सी सिर्फ दो पैंड प्रा अबा हजरत एक मां मौजूद सा बाश्या स्लामत किले चो निकल के हमायू दे मकबरे च चले गए होर भी जने लोग किले च रहन दे सन किला खाली करके बाहर आ गए पर साड़ा मकान के ले दियां मारता नलों थोड़ा वाक ते बहुत मजबूत सी इसलिए अब्बा हजरत राजी ना होई ते उना ने किया के जे बाहर जावांगे तां भी मरांगे ते बाहर जाके मरना बुरा होएगा इस करके एथी रोज जो खुदानों मंजूर होएगा इस करच हो जाएगा बाश्या सलामत दे जान बाद दो दिन साड़े कर कोई ना आया बार दे नोक करते कारदिया नोकराणियां सब नस कईयां सन असी करदे दर्वाजे बंद कारले जोडी ची दिन चार दर्वाजे सन असी करदे दर्वाजे बंद कारले सन इना दर्वाजेयांच मोट्टे कुंडे ते वड़े वड़े तखते सन तीजे दिन मकान दे बार कोड़े आंदियां टपां ते बहुत सारे आदमी आंदियां बूलन दियां आवाजां सुनाई दितियां इस समय किसी ने दरवाजे तोड़ने शुरू कर देते मेरे प्रादी उमर 16 साल दे सी अब्बा हजरत ते अम्मा हजरत ने एकदम वुजू किता ते प्राणू किया मियां उठो तुसी भी वुजू करो मरंदा वक्त आ गया इस सुनके मेरा दिल देल किया ते मैं अम्मा हजरत ना लिप्ट गई वो रोन लगी ते मैंनू प्यार ना दिलासा देता ते कहन लगी कबराण दी जरूरत नहीं अल्ला मदद कार है शायदो कोई बचंदा साधन कर देवे इस ते बाद सब ने वुजू किता तुरंत मुसल्ले वचाखे सिर चुक आके अल्ला तो दवा मनगनियां शुरू कारदे तियां दर्वाजे तोड़न दियां वाजा आरियां सा नसी सब सिजदे दी हालत विच सा कि दास बारां गोरे ते दास बारां सिख बंदूकां जिना ते संगीना चडियां सा न हतां च लई कार दे अंदर आ गए अब्बा हजरत ते प्रा सिजदे तो एकदम खड़े हो गए अब्बा हजरत ने मैंनों गोच लेके चादर नाल मेरा मूँ टाक देता एक सिख ने अब्बा हजरत तो पुछिया तुसी कौन हो ते इथी क्यों बैठे हो अब्बा हजरत ने उत्तर देता है मेरा कार है ते मैं इथी रहना शा अलम बाशा दी उलाद विट चुआ इस सिख ने अंग्रेज अफसनों इगाल समझाई अंग्रेज अफसने टुटी फुटी उर्दू जबान कुछ कुछ किया जिनू मैं समझ ना सकी फिर उस सिख ने अब्बा हजरत नो समझाया कि साइब केंदे हैं कि बाशा इत्तु चला गया सब लोग नस के हैं तुसी क्यों नहीं गए अब्बा हजरत ने किया बाशा साधेनल कुछ नरास सम इसलिए नाउ सानों नाल लेके गए नाई असी उना दे नाल गए असी सिपायां दे बगावत विछ इससा नहीं लिया ते सानों यकीन सी के अंग्रेज सरकार बेगउना आदमिया नो तंग नहीं कर दे असी बेगउना सी इसलिए थों दोड़के नां गए अंग्रेज अफसर दा हुकम सी के सानों पहाडी ते जाना पैगा असी चान बीन करांगे जेकर तुसी बेग ना होए तो अड़े जाननों कोई खत्रा नहीं होएगा अबा हजरत ने किया कि मेरे नाल मेरी बीवी है ते एक छोटी बच्ची है ते स्वार हों ले कुछ भी नहीं है इना ओर्तानों पैदा चलन दी आदत नहीं है अंग्रेज अफसर ने जवाब देता कि इस लड़ाई दे समय असी तो अड़े ले कोई परबंद नहीं कार सकते जेकर तुसी अथे ठहरे ता डारा है कि दुझे स्पाई अथे आणगे ते बेखा ब्रीच तो अनू मार देंगे एसले तुसी जिन्नी छेती हो सके तुन चले जाओ असी तो अड़े नाल दोस पाईया दा परबंद कार दे आंगे जेकर रस्तेट कोई सुआरी मिले ता तो अड़ी ओरत ते ए लड़की ओस्ट बैठ चाएगी नहीं तैना सबनू पैदल जाना पैएगा अब्बा हज़रत मजबूर हो गए ते चलन दी त्यारी करन लगे उनान ने कुझ कीमती गेने ते ज्वारात अपने नाल लए ते बाकी सारा सुमान कारी रहन देता ते ऐसी फौज वाले अनल का रूंबार निकल तो रे अम्मा हज़रत सदा बिमार रें दी सी मैन उपराने गोच उठा लेया अब्बा हज़रत ने अम्मा दा हाथ फालेया ते असी अपने परेकार नो इक वार हसरत पर या नजरान लवेख्या कि असी यह थे फिर कदी नहीं आवांगे योई होया ते असी फिर कदी उत्थे ना गए जद असी कार्टो बार निकले ताओ अंग्रेज ते सिख फाजी कोड़ें ते स्वार होगे ते दो सिख स्वारानों साटे नल पहाड़ी वाल पे इते ता ते ओक इसी हूर पासे कोड़े दोड़ा के चले गए किले दे दर्वाजे तक ताओ कोड़ स्वार होली होली चल दे रहे उनने अब्बा हज़रत ते अम्मा हज़रत नो कुछ ना क्या क्योंकि अम्मा हज़रत चलने सी सकती हर दस कदम चलके बैठ जान दे सी उदा स्रीर भी काम बरे असी जद अम्मा हजरत बैश जान दी तो कोड सुर भी रुक जान दे पर जद असी किले दे दर्वाजे ते पहुंचे तो सुर साधे नल सकती नल पेश आए ते कैन लगे इस तरह ता शाम हो जाएगी तुसी जल्दी जल्दी क्यों नहीं चल दे अबबा हजरत ने नर्मीनल जवाब देता कि पराजी तुसी देख रहे हो कि मेरे नल एक बेमार है ते कमजोर औरत है जो सारी उमर कदे पैदल नहीं चली असी शरारत नाल जा जान बुझ के अजया नहीं कर दे असी औरत ते बच्चे कारण मजबूरां सुआरे सुनके चुप हो गए पर मेरे प्रादे मुँओ ये गल अचानक निकले के तुसी इस देश देओ तो अनू साड़े ते रहम नहीं आउंदा इस देख कोड़ सुआर ने किया कैसी की करिये हाकम दा हुकम है मेरे प्रादे किया कि हाकम ने नहीं किया कि साड़े ते नहीं सकती केती जाए कोड़ सुआर ने जवाब देता असी केड़ी सकती केती है पर होन सकती करनी पहेगी क्योंके तुसी जान बुज के चलनली देरी कार रहे हो एक है के एक सुवार साथे पिछे आ गया थे एक कगे हो गया अम्मा हजरत कोडे नू अपने पिछे देखके कबरा की उन्हों दोरे पाइन दी बमारी सी उन्हों एकदम दोरा पहे गया उन्हें डाल होके डिग पही ते हाई हाई करन लगी कोड सुवार ही हालत चुप चाप खड़ा होके देखदा रहा कुछ देर बाद उन्हें अब्बा हजरत नू किया कि मैं पैदल चल दा तुसी एस बिमार आउरत नू लेके कोडे ते सुवार हो जाओ अखी रब्बा हजरत ने अम्मा हजरत नू गोद चल लेया कोडे ते सुवार होके चल पै ते हो विचारा सिक सुवार पहाडी तक पैदल गया ते मैं परादी गोद विच बैठी पहाडी ते पहुंची पहाडी ते अंग्रेज फॉज चो फेरे ठहरी हुई सी सानू वीक पासे तंबूच ठहरा देता गया उना सिक स्वारा ने सानू फोजी लंगरतों रोटी लिया के देती ये रात असी तंबूआंची गुज़ारी दूजे दिन स्वेरे फोई दे जर्नेल ने सानू सब नू अपने समने बुलाया दिली दा कोई जसूस उस अंग्रेज कोल खड़ा सी उने पुछया तूसी एना नू जान दे उने क्या हाँ मैं जान दा ये बाशा दे खानदान में चोहन ते जद लाल के ले दे अंदर अंग्रेज मर्दा औरतां ते बच्चेया नू कतल किता गया सी ते एस आदमी ने उना दे कतल करवान चे एंप उमकान बाई सी इस उनके जर्नेल ने अब्बा हजरत वल गुसे पर ही नजर नाल देख्या अब्बा हजरत ने जवाब देता कि आदमी चूट बोल रहे हैं ये पहला मेरे पास नौकर सी चोरी करन दे मैंनू एकवार बहुत मार पुआई सी ते इस नू नौकरी तो भी हाथ तो ने पहे सी इस दुश्मनी करके ही ये जया कर रहे हैं तुसी एनू इनना पुच्छो के बहादर्शा बाशा किन्ने सालां तो मेरे नाल नरासन ते बहुत समय तो साड़ी द्वास लाम भी नहीं सी हुई जैसो उसने उतर देता कि ये ठीक है मैं एना दे ये थे नौकर सी पर एक गल ग गदर होया ते इना ने बाशानों खुश कर ली उना पास ओना जाना शुरू कर देता ते जिस दिन अंग्रेज कतल केते गए ते ए इना दा लड़का बहुत कोशिश कर रहे सान ते उना लोकां ते नराज हुन दे सन जो अंग्रेज ओरतां ते बच्चेयां दे कतल दे खिल यह सुनके जर्नेल गुसे ना लाल पीला हो गया ते फिर उने अबा हजरत दी कोई गल ना सुने पामे वे इस गल ते जोर देंदे रहे कि बिलकुल चूट है पर जर्नेल दे गुसे दी कोई हाद दना रहे उने कोई गल सुने बिना हुकम देता कि ना दुआनों गोड़ी पर एक या कि ना दुआने साधिया औरतां ते बच्चे नू कतल करवाया पर असी इना ते रहम कर देयां ते इधी औरत ते बच्चे नू छाड़ दने हैं इना दुआनों छोणी चो कर देओ ए जित्थी मरजी चलियां जाना गोरे ते देसी सुपाई अगी वादे ते उन नल तका देता ते मैं अम्मा हजरत तो ते डिगी मैं देखे अब्बा हजरत ते प्रानू सिपाई खिच दे हुए दूर ले गए उना दे सामने पांची सपाई बंदूकां तान के खड़े हो गए उना पास जर्नेल भी खड़ा हो गया ते उन्हें उच्ची वास्च कुछ पर किया झो मैं समझ न शकी इस तो बात से पायान उन्फिच इस पायाने बंदूकां अपनी चाती ते रखियां ते बंदूकां नमू अब्बा हजरते प्रावल कर देता उस समय अब्बा हजरत दी आवाज आई उना ने मेरा नाम लेके बलाया ते क्या लै बेटी अल्ए अवाज आई थे बहुत सारा तू आ निकलिया। कि ये सानू कैदी बना लेंगे। नेडे खोन ना लत्पत पे हैं। खोदा तेरा नामों निशान मिटा देवे। तू बिल्कुल चूठ बोलिया। ये दो में तक गदर दे शुरू होन तो बाद अखीर तक का रतुबार नहीं निकले सी। तू किस दिन दा बदला ले आए। मेरे जई बिमार दुखिया ते भी तैनू रहम जा तरस ना आया। तू इस पोड़ी पाड़ी बच्ची दा भी ख्याल ना कीता। ते साड़े वार सानू बेवजा ते बेकसूर खोन चो डोब देता। अम्मा ये कह रही सी के देसी फोज देसी पाई आये। मैंनू ते अमानू हाथ फड़के उठाया कसी इटदे हुए ले गए। नाम मा चल सकती सी ना मैं पर उसानू बक्रियां वां खिचके लजा रहे सानू पहाड़ी ते चल देयां पथरान आल साड़े पैर लोव लुहान हो गए सानू मैं नहीं कह सकती के दुनियांचे इस तरांदी तकलीफ सानू उस समे सी या जेही तकलीफ होरुई किसे नू पेश आ सकती है। फोज जी छोणी तो बार लिया के स्पाईया ने सानू छाड़ देता। अम्मा बिलकुल भी होश पही सी। मैं उदे कोल बैठी रो रही सी। थोड़ी देर बाद एक कस्यारा कादी पंड लेके उत्थों दी लंगया। मेरी कोल आया उन्हें गठडी सिर्थों उतार के अम्मानू वेख्या। केहा के ओरता मर गई। ये कस्यारा हिंदू सी। मैनू उत्थे छड़ के उच्छोणी गया। उत्थों दो-तिन मुसल्मान कस्यारानू लेके आया। उन्हा सबने भी इही किया के ओरत मर गई है। उनाने मेरे ते अम्मा दे हाथ वेच गड़े ते गैने उतार देते ते क्या के जद आदमी मारे गए ता उना पासों बहुत सारे हीरे जुआ रात निकले ते उसाब सरकारी खजाने चे चले गए पर एसाड़ा हक है इस तो बाद उनाने टुआ पुटके अम्मा नू दब दे दो आदमी मैंनो उठा के अज मेरी दर्वाजे वल ले आए ते थे छटके चले गए मैं कली बैठी रो रही सी के खानम दे बजारों मुसल्मान सुनियार अपनी औरता नू लेके उत्ती आए ओ कुटब साहिब जा रहे सान ओ मैंनो अपने नाल कुटब साब ले गए जद श चैर चमन चैन हो गया ते मुसल्मान सुनियार भी दिली वापस आए ता मैनो मेरे रिष्टे दे शेहजाद्यां दे हवाले कार देता ते मैं उना पास रह के वड़ी होई उना नल रह के मेरा व्या होया ते व्या तो बाद ही मेरी पेंशन लग गई अल्ला दी रहमत नाल मे रह कार कई बच्चिया ने जनम लिया पर कोई वी जियोंदार ना रहा इत्थ हो ता कि पती भी मर गया ते हुन पिछले चार साला तो अक्षा दी रोशने भी चली गई सुन लई मिया दुख्यारी दी एक कहानी मेरी अंग अंग चुँ हाई हाई दिया वाजा ओं दिया हन मैं इस दुनिया जिस सिर्फ दस साल दी उमर तक कराम देखिया है ते सतर साल मुसीब तांदा सामना कीता है उनका बर्च पैर लटका के बैठी है अज मर गई ता कल दूजा देन ये विचारी बेबे मिल गई है बजार तो जरूरत असमान ले आउंदी है ते रात दिन कोड बैठी रेंदी है ते असी दो में आखरी उमर दी ये दुख परे दिन मिल चुल के जमेंगे में गुजार रही है तानवाद